इस वीडियो में मैं आपसे बात करूंगा आज आयोजित हुए अधीनस्थ बोर्ड द्वारा कृषि पर्यवेक्षक भर्ती परीक्षा के कैटेगरी वाइज पदों की संख्या और एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में भी चर्चा करूंगा। इसके साथ लास्ट ईयर कट ऑफ कितनी थी और उसके अकॉर्डिंग इस बार आपकी कट ऑफ कितनी जा सकती है उसके बारे में भी चर्चा करूंगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और कोई भी अपडेट जाने के लिए अगर अभी तक आपने हमारा Telegram Group ज्वाइन नहीं किया है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ, आप जाके ज्वाइन कर सकते हो। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं, कृषि पर्यवेक्षक सीधी भर्ती परीक्षा 2023 में आपके टोटल 430 पद थे। आप देख सकते हो स्क्रीन पर लिखा हुआ 430 में से गैर अनुसूचित क्षेत्र यानी नॉन टीएसपी के थे तीन सौ पिचासी पद और टीएसपी यानी कि अनुसूचित क्षेत्र के आपके थे 45 पद। इस तरह से टोटल 430 पद थे। अब कैटेगरी वाइज पदों की संख्या बात करूंगा, उसके बाद एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात करूंगा, क्योंकि आपको मालूम है आज के टाइम कंपटीशन बहुत बढ़ गया है। हर एग्जाम में लास्ट एग्जाम की तुलना में ज़्यादा ही कट ऑफ जाती है, चाहे वो आप आरएस का देख लो, सेकंड ग्रेड का देख लो, रीट का देख लो, कोई भी एग्जाम देख लो 2023-24 में जिसकी कट ऑफ आपके लास्ट ईयर में की तुलना में हाई ही गई है। तो सबसे पहले नॉन टीएसपी में बात करूं तो आपके टोटल तीन सौ पिचासी पद है नॉन टीएसपी में, आप देख सकते हो स्क्रीन पर। इसमें सामान्य कैटेगरी के आपके सामान्य कैटेगरी के 101 पद है, उसमें फीमेल में 29 पद है, अनुसूचित जाति में सामान्य कैटेगरी में 42 पद है और फीमेल में 12 पद है। अनुसूचित जनजाति में सामान्य कैटेगरी में 32 पद है और फीमेल में 9 पद है। इसके बाद अन्य पिछड़ा वर्ग की बात करें तो अन्य पिछड़ा वर्ग में सामान्य कैटेगरी में छप्पन पद है और महिला में फीमेल में 16 पद है। अति पिछड़ा वर्ग की बात करें तो अति पिछड़ा वर्ग में जनरल कैटेगरी में 13 पद है और फीमेल में 4 पद है। आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग की बात करें तो उसमें आपके जनरल कैटेगरी में 27 पद है और फीमेल में 8 पद है। और 12 जिले की सहरिया जनजाति के लिए सिर्फ फीमेल में सॉरी जनरल कैटेगरी में एक पद है। और हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन की बात करें तो हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में आप देख सकते हो विशेष योग्य जन्म जैसे बी एल वी में 4 है, एच आई में 4 है, एल डी सी पी में 4 है, I D M I S L D में 4 है। उसके बाद एक्स सर्विसमैन की बात करें तो एक्स सर्विसमैन में भी पद है, जनरल में 17, एस सी में 7, एस टी में 5, ओ बी सी में 9, एम बी सी में 2 और ई डब्ल्यू एस में ई डब्ल्यू एस में 4 और उत्कृष्ट खिलाड़ियों के लिए 7 पदों पर यह भर्ती हुई है। इसके अलावा अब बात करता हूं अनुसूचित क्षेत्र में और उसके बाद बात करूंगा एक्सपेक्टेड कट ऑफ के बारे में, लास्ट ईयर कितनी रही थी उसके बारे में भी चर्चा करूंगा और इस बार कितनी जाएगी उसके बारे में भी चर्चा करूंगा। तो टीएसपी में बात करें तो कुल पद 45 पदों पर यह भर्ती थी, जिसमें जनरल कैटेगरी के 17 पद है, उसमें फीमेल के 5 है। अनुसूचित जाति की बात करें तो उसमें जनरल कैटेगरी के 2 पद है और अनुसूचित जनजाति में जनरल कैटेगरी के 14 पद है और फीमेल के 5 पद है। बाकी विशेष योग्य जन में बात करें हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में तो बी एल वी के 1 है और एच आई में भी 1 है। एक्स सर्विसमैन की बात करें तो एक्स सर्विसमैन में जनरल में 2 पद है और एस टी में 2 पद है। तो ये थे आपके पदों की संख्या का विवरण। अब बात करता हूँ लास्ट ईयर की में कितनी कट ऑफ गई थी, यानी कि 2021 में भी ये भर्ती परीक्षा हुई थी, उसमें दो गुना में कितने स्टूडेंट को शामिल किया गया और इस बार दो गुना में कितने स्टूडेंट को शामिल किया जाएगा। तो दो गुना में आप देख सकते हो जनरल, सबसे पहले बात करूंगा नॉन टीएसपी की और उसके बाद बात करूंगा टीएसपी की। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। तो नॉन टीएसपी की बात करें, 2021 में जब भर्ती हुई थी तो जनरल की जो कट ऑफ है वो 224 गई थी। अब ये कट ऑफ 300 में से, आपको मालूम है 100 क्वेश्चन थे, प्रत्येक क्वेश्चन 3 नंबर का, एक ये नेगेटिव मार्किंग है और आपके 300 नंबर का पेपर था। तो 300 में से 224.04 गई थी। और इस बार का जो आपका सेफ स्कोर है, अगर आपने नॉन टीएसपी में जनरल कैटेगरी में स्कोर 230-35 के अराउंड किया है तो समझ लीजिए आप दो गुना की सेफ लिस्ट में हो आपका स्कोर। फीमेल कैटेगरी की बात करें तो फीमेल में लास्ट ईयर 2021 में 219.919 कट ऑफ रही थी और इस बार अगर आपका सेफ स्कोर 222 से लेकर 25 के बीच में आ रहा है स्कोर तो आप सेफ जोन में हो। फीमेल कैटेगरी के बाद डब्ल्यूडी की बात करें तो डब्ल्यूडी की कट ऑफ 4.8502 रही है और डीवी की अट्ठासी पॉइंट जीरो चार रही थी। इसके बाद बात करूंगा ईडब्ल्यूएस की expected cut off. Expected cut off में सिर्फ जनरल और फीमेल की ही बात करूंगा, हर कैटेगरी में, बाकी की बात नहीं करूंगा। ईडब्ल्यूएस की बात करें तो लास्ट ईयर जनरल में ईडब्ल्यूएस में जो कट ऑफ रही थी वो 202.004 रही थी और इस बार ईडब्ल्यूएस जनरल में जो आपका सेफ स्कोर, अगर आपका स्कोर 205 से लेकर 210 की रेंज में है तो आपका सेफ स्कोर है। फीमेल की बात करें तो लास्ट ईयर एक सौ बयासी पॉइंट तीन दो रही थी और अगर आपका स्कोर इस बार एक सौ पिचासी से लेकर एक सौ अट्ठासी की रेंज में आ रहा है तो आप सेफ जोन में हो। यानी कि आप देख सकते हो कट ऑफ इस बार आपका हर एग्जाम में, आप कोई भी एग्जाम उठा के देख सकते हो, लास्ट ईयर की एग्जाम की तुलना में ज़्यादा ही गई थी। डब्ल्यू डी के बाद डी वी में लास्ट ईयर गई थी 19.04, क्योंकि आज का टाइम कंपटीशन है वो बहुत बढ़ चुका है। एससी कैटेगरी की बात करें तो एससी कैटेगरी में जनरल में लास्ट ईयर में एक सौ पंचानवे पॉइंट चार सात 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 कट ऑफ गई थी। अगर इस बार आपका स्कोर 200 से लेकर 205 की रेंज में बन रहा है तो आप एक तरह से सेफ जोन में हो। फीमेल कैटेगरी की बात करें तो फीमेल कैटेगरी में लास्ट ईयर की एक सौ इकहत्तर पॉइंट दो चार सात रही थी कट ऑफ, कितनी रही थी एक सौ इकहत्तर पॉइंट दो चार सात, और इस बार जो आपका सेफ स्कोर है वो 170 से लेकर एक सौ पिचहत्तर के बीच में रहने का सेफ स्कोर है। अगर इस रेंज में आपका स्कोर बन रहा है यानी कि आप सेफ जोन में हो, दो गुना की जो लिस्ट आएगी उसमें आपका नंबर आ जाएगा। डीवी की जो लास्ट ईयर कट ऑफ थी वो 4.5 थी, कितनी रही थी 4.5। एसटी कैटेगरी की बात करें तो एसटी कैटेगरी में जनरल में लास्ट ईयर की कट ऑफ एक सौ छिन्नू पॉइंट छः चार रही थी और इस बार जो एसटी कैटेगरी की है वो अगर आपका स्कोर 200 से लेकर 205 की रेंज में है तो आप सेफ जोन में हो। आप जेएलओ का एग्जाम देख सकते हो जो नवंबर में आयोजित हुआ था, उसमें भी लास्ट ईयर क्या हुआ था, कट ऑफ गई थी जनरल की एक सौ उनपचास से एक सौ तिरपन के अंदर कुछ कट ऑफ थी। और जब मैंने एक्सपेक्टेड कट ऑफ की बात की थी तो मैंने बताया था कि 200 नंबर के पेपर में आपके एक्सपेक्टेड कट ऑफ एक सौ अट्ठावन से एक सौ बासठ की रेंज का बताया था और बहुत स्टूडेंट बोले थे इतनी कट ऑफ नहीं जाती है, 150 के अंदर ही रहेगी। और जब रिजल्ट आया था तब कट ऑफ गई थी जनरल की 161 के आसपास कुछ। तो इस बार मैं आपको फिर से बता देता हूँ, हर एग्जाम की कट ऑफ है वो कंपटीशन बहुत बढ़ गया है। लास्ट ईयर की तुलना में कट ऑफ ज़्यादा ही जाती है। इस बार ऐसा कोई भी एग्जाम नहीं हुआ जिसकी कट ऑफ लास्ट ईयर की तुलना में कम गई हो, चाहे या तो बराबर में रहती है या फिर ज़्यादा ही जाती है। एसटी कैटेगरी की फीमेल की बात करें तो फीमेल में लास्ट ईयर गई थी एक सौ पिचहत्तर पॉइंट तीन नौ। इस बार एसटी कैटेगरी में फीमेल में अगर आपका स्कोर एक सौ सत्तर पिचहत्तर की रेंज में है तो आप एक तरह से सेफ जोन में अपने आप को समझ सकते हो। उसके बाद डब्ल्यू डी और डी वी, डी वी की लास्ट ईयर गई थी सैंतीस पॉइंट चार जीरो। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो ओबीसी कैटेगरी में जनरल में लास्ट ईयर गई थी दो सौ उन्नीस पॉइंट पाँच आठ तीन। तो इस बार अगर आपका स्कोर 225 से लेकर 230 की रेंज में है तो आप एक तरह से सेफ जोन में हो। फीमेल की कट ऑफ गई थी दो सौ चौदह पॉइंट नौ नौ छः। तो अगर इस बार आपका स्कोर 215 से लेकर 220 की रेंज में बन रहा है तो आपका स्कोर है सेफ जोन में है। और डीवी की कट ऑफ गई थी तीन पॉइंट एक दो पाँच पाँच, ये ओबीसी की कट ऑफ थी। अब बात करूंगा एमबीसी की, तो एमबीसी में जनरल की कट ऑफ लास्ट ईयर में गई थी दो सौ ग्यारह पॉइंट आठ चार दो एक। इस बार एमबीसी में जो कट ऑफ अगर आपका स्कोर 215 से लेकर 220 की रेंज में है तो आपका स्कोर क्या है, सेफ है। फीमेल की कट ऑफ गई थी एक सौ पैंसठ पॉइंट जीरो आठ। अगर आपका स्कोर फीमेल में 170 से बहत्तर के बीच में बन रहा है तो आप सेफ जोन में हो। और डीवी की कट ऑफ गई थी अड़तालीस पॉइंट नौ आठ। उसके बाद सहरिया की बात करें तो जनरल की कट ऑफ गई थी चालीस पॉइंट एक दो पाँच पाँच। सहरिया में अगर आपका स्कोर 40 से 45 की रेंज में आ रहा है तो आप सेफ जोन में हो। और फीमेल की चौबीस पॉइंट दो तीन गई थी। हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन में बता देता हूँ लास्ट ईयर कट ऑफ कितनी गई थी। बी एल वी में उनानबे पॉइंट जीरो ए गई थी, एच आई में जीरो पॉइंट आठ पाँच गई थी, एल डी सी पी में एक सौ सतहत्तर पॉइंट जीरो ए गई थी, एम I am D में जीरो पॉइंट जीरो नौ सात दो गई थी, एक्स सर्विसमैन में जीरो पॉइंट तीन पाँच छः तीन गई थी और स्पोर्ट्समैन में अड़तालीस पॉइंट आठ तीन गई थी। तो ये तो थी आपके नॉन टी एस पी की। अब बात करूंगा टी एस पी में कितनी कट ऑफ गई थी। टी एस पी में जनरल कैटेगरी की कट ऑफ गई थी लास्ट ईयर में एक सौ सत्तर पॉइंट एक चार। अगर आपका स्कोर इस बार एक सौ तिहत्तर से लेकर एक सौ अठहत्तर की रेंज में है तो आप एक तरह से सेफ जोन में हो। फीमेल की जो कट ऑफ गई थी एक सौ छत्तीस पॉइंट चार चार गई थी। अगर आपका स्कोर 140 के आसपास है तो आप सेफ जोन में हो। डब्ल्यू डी की चार पॉइंट आठ पाँच जीरो दो गई थी और डी वी की सत्रह पॉइंट चार आठ गई थी। एससी कैटेगरी की बात करें तो एससी कैटेगरी में जनरल की कट ऑफ गई थी एक सौ छियालीस पॉइंट सात पाँच तीन। अगर आपका स्कोर 150 के आसपास 150 से एक सौ बावन की रेंज में आ रहा तो आप सेफ जोन में हो एससी कैटेगरी में।
फीमेल में लास्ट ईयर गई थी एक सौ छः पॉइंट जीरो आठ एक, यानी कि आपका स्कोर अगर 110 से 115 के बीच में बन रहा है तो आप सेफ जोन में हो। एसटी कैटेगरी की बात करें तो एसटी कैटेगरी में जनरल की लास्ट ईयर गई थी एक सौ चौंतीस पॉइंट आठ एक। इस बार अगर आपका स्कोर 140 से 45 की रेंज में है तो आप समझ लीजिए आप सेफ जोन में हो। फीमेल की गई थी एक सौ चार पॉइंट नौ नौ छः, तो यानी कि फीमेल 105 से 110 की रेंज में अगर आपका स्कोर बन रहा है तो आप सेफ जोन में हो। हॉरिजेंटल रिजर्वेशन में लास्ट ईयर गई थी बी एल बी की आठ पॉइंट एक छः एक नौ, एच आई की छियालीस पॉइंट दो एक, एल डी सी पी की एक सौ पाँच पॉइंट आठ सात, एम I am D की जीरो पॉइंट जीरो नौ, एक्स सर्विसमैन की तिरपन पॉइंट जीरो तीन और स्पोर्ट्समैन की सत्रह पॉइंट तीन चार। तो ये थी आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और कोई भी डाउट है तो नीचे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बताएं।